हे गाइस, कैसे आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है रियल लाइफ विद बबीता में। और मैं आज आपके लिए कुछ लेके आई हूँ। आई हो आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना अगर पसंद आए तो। और मैंने ना मतलब सारा काम फिनिश कर दिया है, तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ मिक्स वेज की रेसिपी। आई हो आपको पसंद आएगी। अगर आप इस तरीके से banaoge जिस तरीके से मैं आज बताऊंगी आपको, तो आपके लिए हेल्पफुल रहे शायद ये मेरा वीडियो। और रेसिपी भी मतलब बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी, मतलब बहुत अच्छी लेके आई हूँ और आपको पसंद आएगी। तो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए, तो चलते हैं अब हम किचन में, मिलते हैं। बने रहिएगा वीडियो में, तभी आपको पता चलेगा। तो चलिए, और यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में, देखते हैं मैंने क्या क्या लिया हुआ है और फिर बनाएंगे इसकी हम सब्जी। और ये मतलब मटर ली है, प्याज है और आलू, गाजर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और गोभी और थोड़ी सी मतलब कुछ लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, दस से बारह, और थोड़ा सा अदरक ले लिया है, एक टुकड़ा छोटा सा बहुत। और इससे हम एक रेसिपी बनाएंगे जिससे कि आपको ये पसंद आएगी। और ये मैंने कैसे बनाई है तो चलिए देखते हैं किस तरीके से बनाई है। और आप लोग मतलब ये और सब्ज़ी जैसे होती है फ्रांस बीन्स है या फिर और सब्ज़ी भी मतलब अपने हिसाब से ले सकते हो, बट मैंने ना इतनी ही ली है फ़िलहाल, क्योंकि मैं इसी से बनाने वाली हूँ, क्योंकि हम मतलब दो ही लोग हैं तो हमारे लिए इतनी ये भी मतलब काफ़ी हो जाएगी। तो इसी हिसाब से मैंने ले लिया और आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। और यह ना कि मतलब लोगों के हिसाब से भी होता है, घर में कितने सदस्य हैं तो उसके हिसाब से आप लोग ले सकते हो। तो चलिए देखते हैं मैंने इसको कैसे बनाया है, कैसे मतलब शायद आपके लिए ये मेरी रेसिपी हेल्पफुल रहे। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मैंने ना मतलब एक आलू लिया था, थोड़ा सा बड़ा सा था और मतलब ज़्यादा बड़ा नहीं था, तो मैं आपको बता रही थी एक से दो आलू आप लोग ले सकते हो इतनी मतलब सब्ज़ी में। और मैंने मतलब अपने हिसाब से एक ले लिया है इसके हिसाब से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम लोग इसको।
ये देखिए, और मैंने यहाँ पे मतलब कढ़ाई वगैरह चढ़ा दी है। और आप लोग ना मतलब ये ऑयल जो मतलब बहुत से क्या कि कम खाते हैं, बहुत से ज़्यादा खाते हैं, तो आप अपने हिसाब से ले सकते हो, बट मैंने ना अपने हिसाब से लिया हुआ है। तो और इसको ना हम मतलब गर्म होने तक थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे। और मैं ना मतलब इसी तरीके से बनाती हूँ और ये रेसिपी मतलब बहुत अच्छी, बहुत यम्मी, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो मैंने ऐसे ही बनाई है इसको। और ये मेरा ऑयल अभी गर्म नहीं हुआ है, थोड़ा सा वेट और कर लेते हैं तब तक ये गर्म होता है। तो चलिए, और मैंने इसको देख रही थी ऐसे तो, और मेरा हाथ जल गया थोड़ा सा, क्योंकि मुझे ध्यान नहीं रहा। और इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा जीरा और ये तेज़ पत्ता डाल दिए हैं। और ये मतलब दो मैंने खड़ी लाल मिर्ची ले ली है। और उसके बाद ये जो मैंने लहसुन की कलियाँ जो छील के रखी थी ना वो, और ये इसके बाद मैंने इसमें मतलब अभी कोई भी मसाला नहीं डालना है, क्योंकि ना सब्ज़ी अगर ऐसे banaoge तो और भी टेस्टी बनती है। और मैंने जो जितनी सब्ज़ी थी वो धो के मैंने इसी में डाल दी है ऑयल में। तो और हम इसको ना अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, और मतलब इसको ना अच्छे से पका लेना, अभी इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है, क्योंकि ना ये अच्छे से मतलब भुन जाएगी, तेल में फ्राई हो जाएगी तो एक अच्छा सा टेस्ट और खाने में भी मतलब बहुत अच्छी लगेगी और इसका कलर भी मतलब बहुत अच्छा आएगा। और ये देखिए मैंने जो जितने भी मसाले लिए थे, जैसे कि नमक है और मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, ये सब लिया हुआ है और इसको मैंने डाल दिया है। और इसमें ना मतलब एक चीज़ का ध्यान रखना, आपको बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। और अब मैं इसमें ऊपर से हींग डाल रही हूँ, बट मैं पहले भी डाल सकती थी, जो मैंने अब डाला ना इसका टेस्ट और अलग आएगा। और इसको अब ढक के छोड़ देना है कुछ देर के लिए। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितनी यम्मी बनी है मेरी सब्ज़ी, बनके तैयार है। ये देखिए, और इसमें थोड़ी सी मैं धनिया पत्ती डाल देती हूँ। और ये देखिए, और चलिए फटाफट हम रोटी भी सेक लेते हैं। और यहाँ पे मैंने ये तवा रख दिया है रोटी बनाने के लिए कुछ इस तरीके से। और मेरे से ना मतलब एक साथ रोटी नहीं मिलती है, मैं थोड़ा थोड़ा करके बेलती हूँ अभी। और मैं रोटी बना लूँगी गर्मा गर्म।
और इसी तरीके से, और ये देखिए मेरी फूली फूली रोटी। मैं ना रोटी इसी तरीके से बनाती हूँ। मुझसे ना मतलब एक साथ जैसे रोटी घुमा के बना देती हूँ, वो नहीं बनती है, मैं उठा उठा के बनाती हूँ। और मैं ना अच्छे से सेकूँगी थोड़ी सी, क्योंकि ना मुझे वो कच्ची कच्ची रोटी सी थोड़ी कम पसंद लगती है। और मैं दूसरी भी इसी तरीके से बना लूँगी। और फिर इसको भी मैं सेक लूँगी। और रोटी मेरी लगभग बन चुकी है। और अब हम लोग खाना सर्व कर लेते हैं, फिर हम लोग खाना खाएँगे। और ये देखिए मेरा खाना, और ये दाल ना मैंने सुबह बनाई थी तो वो ले लिया। और ये हरी मिर्च और ये सब्ज़ी देखो कितनी यम्मी दिख रही है। और रोटी आप इसके साथ पराठा भी बना सकते हो, बट मैंने ना रोटी बनाई है क्योंकि ना ये मतलब इसमें ऑयल तो वैसे थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है, तो इसीलिए। तो आ जाइए आप लोग भी खाने के लिए। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी यम्मी बनी है मेरी सब्ज़ी। पसंद आए मेरी रेसिपी तो एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर न्यू है तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।